अब हुन देखते हैं प्रावलम नमबर नाइन्थ देखें प्रावलम नमबर नाइन्थ में क्या दिया है एन आइसो स्लेश ट्रेंगल प्लेट क्या आप बेस थ्री वीटर एड अल्टिट्वी थ्री मीटर इस इमर्ज वर्टिकली इन ओईल आप स्पेसिफिक ग्रिविटी पॉइंटेट देखें इस प्रावलम में जो फीगर आपका बनता है वो इस तरीके से बनता है तो प्रावलम पड़के हमको फीगर बनाना रहेगा क्योंकि फीगर बना हुआ है ऐसा कोई जरूरी नहीं होता है तो देखें हमको इस आइसो स्ट्रेंगल जो आपको दिया हुआ है इस पे क्या निकालना है टोटल प्रेशर फोर्स निकालना है और सेंटर आप प्रेशर निकालना है तो हम जानते है टोटल प्रेशर फोर्स क्या होता हूँ रो जी ए एस बार होता है लेकिन इसकी डेंसिटी नहीं दिये है इसकी क्या दिये स्पेसिफिक ग्रिविटी दिया है that is 0.8 तो इसकी स्पेसिफिक ग्रिविटी में में 1000 का मल्टिप्लाई कर दूंगा तो इसकी डें density of this oil is 0.8 into 1000 g is 9.81 and area of this triangle is half into base into height तो देखे base is 3 meter and height is also 3 meter तो देखे इसका area गया half into 3 into 3 अब एजबार हमें निकालना है मतलब इस triangle के CG के दूरी हमको यहां से निकालना है तो देखे हमने center of gravity mechanics में पढ़ा था तो मानलीजी आपका ये कोई सा triangle है जिसकी height कितनी है that is h है ये equilateral triangle भी हो सकता iso slash triangle भी हो सकता है ये scaling triangle भी हो सकता है ये right angle triangle भी हो सकता है कोई भी triangle रहे अगर उसकी height क्या है h है अगर इसकी center of gravity के दूरी यहां से आपको निकालना है तो ये आपके आएगी edge by 3 right angle triangle रहेगा उसकी भी अगर cg की दूरी यहां से निकालना है तो आपकी कितनी आएगी edge by 3 scale triangle रहेगा अगर उसकी भी height edge है तो cg की दूरी यहां से कितनी आएगी edge by 3 इसका derivation हमने किया है जब हमने mechanics पढ़ाता तो देखे इसकी height कितना दिया that is 3 meter दिया तो इसकी center of gravity की दूरी यहां से कितना हो जाएगी 3 by 3 3 by 3 करेंगे तो edge bar की value देखे यह कितना आ गए 1 आ गया अब हम इसको solve कर लेंगे तो you will get the value of total pressure force second हमें निकालना है center of pressure निकालना है तो center of pressure निकालने का देखे हम formula जानते है formula हम क्या जानते है hht equal to ig upon a h bar plus h bar तो area of this triangle आपको मालूम है half into base into height h bar आपने देखा that is 1 meter आया h by 3 करके निकाला अब हमें इस triangle का moment of inertia निकालना है किस axis के वोड़ निकालना है इसके उस centralal axis के वोड़ निकालना है जो की water की surface के parallel है तो यह वाले axis के वोड़ निकालना इस axis ने किस को काटा 3 को काटा हम 3 का cube करेंगे हम triangle का mi का formula जानते that is bh cube by 36 तो देखे b क्या हो जाएगा यह 3 meter यह 3 क्या है b है और यह 3 क्या है h है तो उनने लिका 3 into 3 का cube by 36 इससे ig के value आगे 2.25 meter to the power 4 अब देखिए ig आपको पता चल गए ig यहां put कर देंगे h bar की value आप यहां put कर देंगे area और area और h bar की value हम यहां पर put कर देंगे इसको solve कर लेंगे तो you will get the value of h astric h astric आपका center of pressure कितना आ जाएगा 1.5 meter आ जाएगा इसके बाद हम अगला problem देखते हैं problem number 11 देखते हम लो तो देखिए इस problem में यह आपको कह रहा है ए vertical iso slash triangle gate with its vertex up has a base width of 2 meter and height of 1.5 meter the vertex of the gate is 1 meter below the free water surface find the total pressure force and position of center of pressure on its one side of the plate तो देखिए हम इसको solve करते हैं तो देखिए according to this problem जो आपका figure बनेगा वो इस तरीके का बनेगा तो problem पढ़के हमें यह figure बनाना पड़ेगा तो देखिए इस पर total pressure force निकालना है formula rho g a h bar rho जानते 1000 g 9.81 a is the area of this triangle that is half into base into height base is 2 meter height is 1.5 meter h bar हमें निकालना पड़ेगा h bar देखिए इसकी center of gravity की दूरी उपर से उसको हम क्या बोलेंगे h bar इसकी center of gravity की दूरी उपर से क्या होगा h bar होगा तो देखिए पहले हम इतना distance निकालेंगे यह वाला तो triangle के cg की दूरी नीचे से कितनी आती है that is 2h by 3 आती है नीचे से इसकी center of gravity की दूरी कितनी आती है h by 3 आती है कोई से भी triangle को अगर नीचे से h by 3 है तो उपर से कितने दूरी पर आएगा 2 h by 3 पर आएगी इसकी center of gravity तो 2 h by 3 में हम कितना add कर देंगे 1 add कर देंगे तो इसका h bar आपको पता चल जाएगा इसके cg की दूरी water के free surface से आपको पता चल जाएगा तो देखिए यहाँ पर हमने edge war निकाला है edge war निकाला है that is 2 meter आया यह 2 meter आपका कैसे आया यह आपका 2 meter किस तरी कैसे आया हमने क्या करा 2 plus हमने क्या करा यह 1 है हमने क्या करा यह 1 plus 2 h by 3 करा मतलब 2 by 3 into h करा h कितना आपका 1.5 है triangle की height कितना है 1.5 है जब आप इसको solve कर लेंगे तो you will get the value of h bar h bar आपका आजाएगा 2 meter तो आपने ig निकाल लिया a निकाल लिया h bar निकाल लिया यहाँ पे सारी value आप put कर देंगे तो आपको h astrick की value मिल जाएगे problem number 12 देखते हैं देखिए यहाँ पे भी triangle आपको दिया हुआ है अब triangle की position इस तरीके से है तो क्या बोल रहा है an isosless triangle of base 3 meter and altitude 6 meter तो देखिए altitude इसका 6 meter है base is 3 meter is immersed vertically in water with its axis of symmetry horizontal देखिए axis of symmetry यह है इसकी जिसा आधा उपर portion आपको नज़र आ रहा है विसा आधा नीचे नज़र आ रहा है तो axis of symmetry केसी है horizontal as shown if the head of the water on its is 9 meter तो देखिए यह जो दूरी है यह आपकी 9 meter है ठीक इसकी center of gravity यहाँ पे कहीं पे लाए करेगी उपर से कितने दूरी पर लाए करेगी 9 meter पे करेगी determine total pressure on the plate and position of the center of pressure total pressure भी निकालना है और center of pressure भी हमको find out करना है तो देखिए हम करते हैं हम करते हैं देखिए total pressure force निकालना है तो formula आप जानते है rho g a h bar rho क्या है इसकी density 1000 g is 9.81 a is the area of this triangle triangle का area आप जानते है half into base into height होता है तो देखिए half base कितना है 6 meter और height कितना है 3 meter ठीक है area of triangle मेंने लिका ला half base into height तो आप किसी को इसको base मान लीजिए और इसको height मान लीजिए ठीक है तो half into 6 into 3 edge bar edge bar क्या इसकी center of gravity की दूरी water के free surface से it is given in the problem that is 9 meter तो देखिए total pressure force निकल के आ गया अब center of pressure निकालना तो IG की जरुद पड़ेगी हमको तो देखिए IG निकालना मतलब इस triangle का moment of inertia निकालना इस triangle के centroidal axis के और निकालना है उस centroidal axis के और निकालना जो की water surface के parallel है तो देखिए अगर इस axis के और इस triangle का MI निकालना है तो आपको इसको 2 triangle बनाना पड़ेगा एक उपर पीला वाला और नीचे सफेद वाला तो हम जानते हैं अगर ये आपको एक triangle है इस triangle की ये वाली set B है और ये वाली set क्या है H है अगर इस triangle का moment of inertia इस base वाले axis के और निकालना है तो इसका formula का derivation हमने mechanics में किया था कितना आता इसका MI इसके और that is BH cube by 12 इस triangle का अगर moment of inertia इसके centroidal axis के और निकालना है तो इसका भी derivation हमने किया था that is BH cube by 36 तो हम क्या करेंगे पहले इस triangle का MI पीले वाले triangle का MI इस base वाले axis के और निकाल लेंगे फिर उसपर 2 times multiply कर देंगे तो नीचे वाले triangle का MI इस वाले axis के और आ जाएगा तो देखे पहले हम पीले वाले triangle का MI निकाल रहे हम पीले वाले triangle का MI इस axis का और कितना आएगा 6 into 1.5 देखे यह वाली side 1.5 meter आएगे total कितना है 3 है 3 का आधा करेंगे तो यह h यह h आपका कितना आ जाएगा यह 1.5 आ जाएगा यह total कितना है base 6 है तो मैंने लिका 6 into 1.5 का cube divided by 12 इसमें मैंने 2 का multiply कर दिया तो इस पूरे triangle का MI इस वाले axis के बाउट आ गया तो आपने क्या करा IG को value निकाल लिए h bar देखे आपको नजरी आ रहा है 9 meter is the area of triangle that is half into base into height यह सारी value आपने इसमें put कर दिया तो you will get the value of h ast वो आपको आ जाएगा 9.04 meter तो देखे कभी triangle आएगा कभी rectangle आएगा कभी circle आएगा कभी semicircle आएगा कभी triangle आपका vertical रहेगा कभी horizontal हो जाएगा इस तरीके के problem बनते हैं अब हम next problem देखते हैं problem number 14 देखते हैं अब देखे इसमें क्या दिया है एक आपको trapezium type का कोई gate दिया हुआ है तो इस पे कह निकालना है total pressure force निकालना है और center of pressure आपको find out करना है तो क्या बोल रहा है a caissons of a closing the entrance to a dry dock is of trapezoidal form 16 meter wide at the top and 10 meter wide at the bottom and 6 meter deep इसके dimension दिया है उपर केतना दिया है 16 दिया है नीचे 10 meter दिया है और यह depth केतना दिया है 6 meter find total pressure and center of pressure on the caissons if the water on the outside just level with the top and duck is empty ठेक तो देखिए इस तरीके का gate है तो इस पे पहले हम total pressure force निकालेंगे फिर center of pressure निकालेंगे तो उसके लिए क्या करेंगे देखिए पहले हम rectangle पे निकालेंगे total pressure force कैसे निकालेंगे rho g a h bar करके निकालेंगे फिर यहाँ पे आपका एक triangle है इस पे निकालेंगे total pressure force फिर इस triangle पे निकालेंगे यह हम यह काम भी कर सकते इन दो triangle को एक ले ले इन दो triangle को हम एक ले ले तो यह आपका इस तरीके से कुछ ISO slash triangle बन जाएगा अगर मैंने इन दोनों triangle को एक ले लिया तो ठीक है तो यह इन दोनों का sum कितना आएगा 6 meter आएगा मतलब यह कितना हो जाएगा आपका 6 meter हो जाएगा जब हमने इन दोनों को एक मान लिया एक मानने में फाइदा रहेगा यह आप क्या करेंगे इस पे total pressure force निकाल लिए और उसका 2 times कर दीजिए तो इस पे भी total pressure force आपका निकल के आ जाएगा लेकिन मैं कैसे करूँगा इन दोनों को एक मान के तो देखे हम करते हैं तो देखे पहले हम क्या कर रहे है rectangle जो section आपको नजर आ रहा है इस पे पहले total pressure force निकाल रहे है क्या formula है rho g a h bar rho density है g आपका 9.81 is the area of this rectangle इसका देखे area कितना होगा 10 into 6 area कितना होगा 10 into 6 h bar क्या होगा इस rectangle की cg की दूरी यहां से तो total कितना है यह 6 meter है 6 meter का आधा कर दीजिए तो इसके cg की दूरी यहां से आजागी that is 3 meter तो इस rectangle के उपर जो total pressure force f लग रहा है वो आपका निकल के आ जाएगा इतना अब देखे इन दो triangle को मैंने एक लिया है इन दोनों triangle पे भी हमको total pressure force निकालना पड़ेगा कैसे निकालेंगे rho g a h bar density of water जानते हैं g आप जानते is the area of this triangle half into base into height इन दोनों को मैंने एक लिया है तो ये 3 meter और ये 3 meter तो total कितना आ जाएगा 6 meter इसलिए मैंने base 6 लिया है और height भी आपका कितना है 6 है अब देखिए हमको इस triangle दोनों को एक मान लिजिए ये आपका एक हो गया triangle इसकी ये वाली side कितना है 6 meter है और इसकी height आपको दिया है that is also 6 meter हमको क्या करना इस triangle के cg की दूरी निकालना यहां से that will be the value of h-by हमने पढ़ा है क्या पढ़ा है अगर आपका ये triangle है इस triangle के अगर height कितना h है तो triangle के cg की दूरी ये कितनी आती है that is h-by 3 आती है हम जानते है body को rotate करने से body की center of gravity कभी भी change नहीं होती है अगर मैं इस triangle को उल्टा कर दो इस तरीके से अभी भी देखिए इसकी height कितनी आपको नजर आ रही that is h-meter नजर आ रही अभी भी इसकी center of gravity की दूरी यहां से कितनी आएगी h-by 3 आएगी तो देखे h आपको कितना देए 6 meter 6 by 3 करेंगे तो यह h-bar यह h-bar आपका निकल के आ जाएगा यह h-bar आपका निकल के यहाँ पे आ जाएगा देखे यहाँ पे निकला है यह h-bar कितना निकल के आ जाएगा that is 2 meter हम triangle का h-bar निकाल रहे है तो triangle का h-bar 6 by 3 करेंगे तो कितना आ गया जब अब इसको solve कर लेंगे तो total pressure force जो triangle पे लगेगा कहां पे लगेगा center of pressure पे लगेगा center of gravity पे रही लगेगा कहां लगेगा center of pressure पे लगेगा वो निकल के आपका आ जाएगा तो देखें total pressure force आपने rectangle में निकाल लिया total pressure force इन दोनों triangle को एक मान के आपने निकाल लिया अब देखिए triangle के उपर total pressure force इतना लग रहा है rectangle के उपर इतना लग रहा है तो इस trapezium shape का जो आपको gate नजर आ रहा है इस पे total pressure force कितना लगेगा तो rectangle पे जो लग रहा है plus triangle पे जो लग रहा है इन दोनों को अपन add कर देंगे तो इस ट्रेपाइजर्डल सेफ का जो gate है इस पे total pressure force आपका इतना लगेगा कैसे लगा? मानलीजे center of pressure है ये rectangle का इस पे लग रहा है ये f ये इतना लग रहा है अब ये है इसका मानलीजे ये center of pressure इस पे इतना लग रहा है इसका ये center of pressure है इस पे इतना लग रहा है इन तीनों को मैंने जोड दिया तो क्या गए इस ट्रेपाइजर्डल सेफ पे total pressure force इतना लग रहा है हमें निकालना है कि ये कहां पे लगेगा उपर से इसकी दूरी यहां पे कितनी आएगी तो उसके लिए पेले आपको निकालना पड़ेगा इस ट्रेंगल के ये इसकी दूरी यहां से कितनी आएगी रेक्टेंगल के center of pressure की दूरी यहां से कितनी आएगी इस ट्रेंगल के center of pressure की दूरी यहां से कितनी आएगी हमने तो दोनों ट्रेंगल को एक मान लिया है तो दोनों ट्रेंगल का center of pressure के दूरी हम कहां से निकाल लेंगे उपर से find out कर लेंगे तो देखे हम निकालते हैं rectangular section के लिए देखे center of pressure आप जानते हैं क्या होता है hht is equal to ig upon e h bar plus h bar ig of rectangle आपको निकालना पड़ेगा side का cube करेंगे हमने लिका 10 into 6 का cube by 12 तो ig of this rectangle आगया e is the area of this rectangle that is length into breadth यह आपका आजागा 60 meter square h bar इस rectangle के cg के दूरी from the free surface of water यह आपका कितना आजागा 3 meter तो इसको इन तीनों value को इस formula में आप put कर दीजेगा तो h bar के आपको h astrick के value आजाएगी that is 4 meter तो center of pressure आपको rectangle के लिए मिल गया अब center of pressure इस triangle के लिए आपको निकालना है जिसकी side यह कितना 6 meter है और इसकी height जो है that is given to you that is 6 meter है तो देखिए हम इस वाले formula में value put करेंगे इसमें आपको ig निकालना पड़ेगा इसमें आपको ig निकालना पड़ेगा triangle का moment of inertia इस axis के लिए निकालना पड़ेगा यह central axis है यह उस axis के लिए निकालना पड़ेगा जो water surface के क्या है parallel है तो इस axis ने किसको कटा 6 वाली side को कटा 6 का cube करेंगे triangle का moment of inertia उसके central axis के लिए आता है bh cube by 36 तो base is 6, height is also 6 तो 6 का cube by 36 करा तो ig of this triangle आपको पता चल गया is the area of this true triangle तो इनका area क्या होगा half into base into height that is 18 meter इसको राजाएगा h बार, h बार इस triangle के cg के दूरी यहां से हम जानते है triangle के cg के दूरी यहां से क्या आती है, h by 3 आती है h कितना है 6, 6 by 3 करेंगे तो यह आपका आजागा 2 meter जब यह तीनो value आप इस formula में put करेंगे, तो you will get the value of h astric for this triangle that is 3 meter तो आपने देखे, center of pressure rectangle और triangle के लिए दूरो निकाल दिया अब देखिए आपका यह वाला figure ध्यान से देखिएगा तो देखिए, यह rectangle पे total pressure force जो लग रहा है वो है और rectangle के लिए आपने center of pressure निकाल दिया, यह triangle पे जो pressure force लग रहा है और उसके लिए भी center of pressure के दूरी आपने निकाल दिया यह total pressure force है, जो इस trapezoidal shape के gate पे लग रहा है और इसकी दूरी हमको निकालना यहां से h astric तो मतलब आपको क्या करना है इन तीनों का जो resultant pressure force है उसकी दूरी यहां से निकालना है ठीक है, मतलब इस resultant की position निकालना है तो resultant की position निकालने के दो तरीके होते हैं, एक आपका होता है analytical method और second आपका होता है graphical method graphical method से निकालना है तो आपको variance theorem लगाना पड़ेगा variance theorem क्या बोलता है the algebraic sum of the moment of all the forces about any point or line is equal to the moment of their resultant about the same point or line, variance theorem बोलता है इस force का moment उपर वाली line के about plus resultant वाले force का moment उपर वाली line के about plus इस वाले force का moment उपर वाली line के about किसके वराबर होगा वो इस वाले force का moment उपर वाली line के about होगा ठीक, तो इससे हम क्या निकाल लेंगे resultant की position find out कर लेंगे, अब देखिए इसका moment अगर मैं उपर वाली line के about लूँ, हम जानते moment क्या होता it is product of force and the perpendicular distance, तो ये f का moment उपर वाली line के about कितना हैगा, f into h net ठीक, अब देखिए rectangle का moment उपर वाली line के about लेना है, तो f rectangle into h rectangle अब हमने इन दोनों को तो एक मान लिया है तो इन दोनों को एक मान लिया तो f triangle into h triangle अब लिख देंगे तो देखिए f rectangle आप जानते आप निकाल चुके हैं, rectangle के center of pressure के दूरी आप निकाल चुके है triangle पे total pressure force कितना लगेगा, वो निकाल चुके है triangle का center of pressure किधर आएगा वो आप निकाल चुके हैं, इस equation को आप solve कर लेंगे, तो you will get the value of पूरे इस traditional shape body जो है उसका total pressure force वो कहां पे लगेगा, वो आपको पता चल जाएगा, कितना लगेगा उसके लिए आपने rectangle और triangle पे जो pressure force लग रहा था, उसको क्या करा जोड दिया, अब वो कहां पे लगेगा उसके लिए आपने क्या करा variance theorem लगाया, variance theorem क्या कहता है, ये resultant का moment उपर वाली line के about किसके बरावर होगा, rectangle पे जो force लग रहा है, pressure force लग रहा है, उसका moment उपर वाली line के about प्लस इन दोनों triangle पे जो pressure force लग रहा है उसका moment उपर वाली line के about, तो इसका application आगे हम ओर करने वाले हैं अब हम फिर अगला problem देखते हैं